केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी मज़र नमस्कार आप देख रहे हैं कि लांचल टाइम्स मैं हूं अंकार जार्खन में चुनाव होना है चुनावी बीगुल बजा हुआ है चारों तरफ चुनाव का सोर सुनाई पढ़ रहा है अभी हमारी पूरी टीम सरहिया हाट प्रखंड के गादी जोपा पंचायत में और यहां पर मेरी मुलाकात जो यहां के भावी मुख्या प्रताशी बीटिया हाजदा जिसे हुए और उनके प्रतिनिदी बिहारी क्यों जिसे इनहीं से जानते हैं कि वह चुनाव उनका लड़ने का क्या उदेश है किन कारण से वह मैदान में आये हैं जी अपना उदेश बताईए सबसे पहले तो सभी मदब को नहुस्तिते जी जी इसके बाद आपका उदेश क्या है किन कारण से मैदान में है हमारी परिवार दसा से सब्सक्राइए यहां पर जी आशा करते हैं कि हमारे पंचात के सभी जान इस बात हमारे सभूब करेंगे जी इस बार हम लोग सबसे पह सब्सक्राइब करेंगे जी तो आपने बताया यहां पर आपने क्या काम करेंगे जीतने के बाद आपके पंचायत में वाड कितना है समस्या क्या है समें सर स्काइब की समस्या है यहां से चल जाते दुसरी है अब और उस मखिया hal Nahe की समस्या हैропão की समस्या है इस दिससे मीलना चाहिए उससे नहीं मिलता है आधए जीत चुके हैं मेला प्रप्रफ करना करने करा जबात इससे हुआ है और nerok होसेे से और सब जुड़े हुए हैं पंचायत की जनता को आप संदेश क्या देना चाहते हैं कि संदेश क्या नाम है आपका ग्राम पंचायत परखंड जिला दुमका आपका नाम क्या है अब हमारी मुलाकात बिटिया हाजदा जीसे हुई है वह मुख्या के प्रत्याशी है उनके प्रतिनिदी से भी मेरी बात हुई विहारी किसकु जी उनका कहना है कि सब तरह विकासी करेंगे चाहें वो सिक्षा के छेत्र में हो स्वास्त समंदी हो महिलाओं को आगे बढ़ाने का हो युगों को शुरूजगार से जोड़ने का हो और इनका आपका चुनावची क्या है बुरुष क्रमांग्ज के कितने पर आठ नमबर पे इनका जो चुनावची बुरुष शाप है और वह उन्हां के आठ नमबर पे और यह जनता को यहीं संदेज्दी है कि आप एग पर हमें वारिद मतों से विजय ही बनाएं विटिया हस्दा को और उसके बाद आप समाज में दिखेगा पंचायत में दिखेगा सिर्फ विकास ही होगा बाकी जनता मालिक है फिलाल बने रहें के लाजचा टाइम्स के साथ धन्यवाद अरे इक अपिया इसे वीडियो देखे जाएगो तैनका साथ्राइब कर लो और हाँ इंटा को बतानी जरूर दबाना तब हमार वीडियो का नोट्पीकेशन सबसे पहले मिलेगा यहां वहां का देखा थो अंतुन काई कारने जल्दी दबाओ